भाटिया जी, पहला सवाल आप ही से, अगर वाकई कांग्रेस पार्टी के नेता अर्बन नक्सल हैं, टुकड़े टुकड़े गैंग के हिस्से, तो सबको जेल में भरिए ना, क्यों बाहर घूम रहे हैं?
देखिए, सबसे पहले तो ये कहना गलत नहीं होगा, नेहरू जी कह गए इंदिरा से, ऐसा पोता आएगा इल्हान उमर को गले लगाएगा, मोदी जी को गरियाएगा। यह है Rahul gandhi. और मैं आपको एक बात बताता हूं, देखिए मुझे तो गर्व है सिखों पे, हिंदुओं पे, अपने मुसलमान भाइयों पे, लेकिन किसी की हिम्मत कैसे पड़ती है जो नेता प्रतिपक्ष है, जो हमने बनाया है, आपने और मैंने बनाया है, कि वो विदेशी भूमि पे जाके कहता है कि भारत में हमारे सिख भाई पगड़ी नहीं पहन सकते हैं, कड़ा नहीं पहन सकते हैं। ऐसे आदमी की जगह भारत की धरती पे नहीं है। सबसे बड़ी बात है, सिखों पे अगर अत्याचार हुआ, उनको मारा गया, तो उन्नीस सौ चौरासी के दंगे थे और राजीव गांधी ने कहा था जब बड़ा पेड़ गिरता है तो धरती हिलती है, और उसके साथ जगदीश टाइटलर और सज्जन कुमार, जो कि एक आज जेल में है कन्विक्टेड और दूसरे पे केस चल रहा है, इनको मंत्री बनाया है। और आज तक चुनौती देता हूं, कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता यहां पे हैं, बता दें अगर उन्होंने माफी मांगी हो, सोनिया गांधी ने, Rahul gandhi ने आज तक माफी नहीं मांगी है। और इसीलिए मैं कहता हूं, इल्हान उमर कौन है मेरे भाइयों और बहनों बताइए। वो कहती हैं जो पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई कर रखा है कश्मीर, उस पर भारत का कोई हक नहीं है। क्या नेता प्रतिपक्ष को चाहिए कि वो ऐसी महिला से मिले? धिक्कार है ऐसे Rahul gandhi पे जो ऐसी महिला से मिलती है। और आगे कहता हूं, अगर Rahul gandhi अपना ये बचकाना रवैया नहीं बदलेंगे तो वो दिन दूर नहीं है कि कांग्रेस पार्टी को पूरी तरह से नष्ट कर दे, क्योंकि ये वो रॉकेट है जो लॉन्च नहीं होता है। करीब चालीस बार तैयारी करी गई है, प्रॉब्लम है तो प्रोडक्ट में है, ये प्रोडक्ट लॉन्च होने वाला नहीं है। खड़गे जी चाहे कुछ भी कह लें।
अभय दुबे जी, दो प्रश्न हैं और दोनों प्रश्नों के जवाब दीजिएगा। क्या आपको नहीं लगता है Rahul gandhi को किसी धर्म की, वो अगर कहना चाहते थे कि धर्म के आधार पर प्रतीकों को पहनने या ओढ़ने की आजादी नहीं है देश में, उनको सिख समुदाय का स्पेसिफिकली ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी, क्योंकि सभी लोग घूम रहे हैं और आराम से घूम रहे हैं इस देश में, किसी को कोई दिक्कत नहीं है अपने धार्मिक प्रतीकों को पहनने में। दूसरा हिस्सा मेरे प्रश्न का, अनुच्छेद 370 और 35 ए पर अपना रुख स्पष्ट कर दीजिए ना, ताकि पाकिस्तान का कोई मंत्री आपकी प्रशंसा ना करे। वो कह रहे हैं कि देखो एनसी और कांग्रेस, नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस वही सोचती है जो हम सोचते हैं। स्टैंड क्या है आपका? आप उसके साथ चुनाव लड़ते हैं। दो बार Rahul gandhi कश्मीर गए, लेकिन अनुच्छेद 370 के हटने पर वो मुंह नहीं खोलते हैं, क्यों?
मेरे देश के सभी लोगों को पहले ये एक वीडियो और ऑडियो सुनना चाहिए, बहुत महत्वपूर्ण है। Rahul gandhi जी ने क्या कहा है वो आपको सच प्रतिबिंबित होगा।
आप मेरे रिलीजन पे नहीं बोल सकते। आपके रिलीजन पे नहीं बोल रहा मैं, आप मेरे रिलीजन पे नहीं बोल सकते। क्यों बोला खालिस्तानी? उन्होंने बोला अभी वीडियो में। नहीं, आपके रिलीजन पे कुछ बोला किसी ने? मेरे रिलीजन पे क्यों बोला? अगर मैंने टर्बन ना पहना होता आप मुझे बोलते खालिस्तानी।
पश्चिम बंगाल में एक आईपीएस ऑफिसर कह रहा है कि अगर मैंने टर्बन ना पहना होता तो क्या तुम मुझे खालिस्तानी कहते? मेरी टर्बन के पहनने की वजह से भारतीय जनता पार्टी के नेता मुझे खालिस्तानी कह रहे हैं। प्रधानमंत्री जी, कैसा देश बना दिया आपने? राहुल गांधी जी ने, खड़गे साहब ने एक पत्र लिखा आपको और आपसे अनुरोध किया कि राहुल गांधी जी की जान को खतरा है। भारतीय जनता पार्टी के नेता उनके घर के बाहर जाते हैं और कहते हैं कि तेरी हत्या वैसे करेंगे जैसे तेरी दादी की की है। भारतीय जनता पार्टी की साझी सरकार का एक मंत्री कहता है कि इसकी जीप काटने वाले को 11 लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा। संविधान की शपथ खाने वाला मंत्री कहता है कि यह आतंकवादी है। प्रधानमंत्री जी, एक चिट्ठी लिखी खड़गे साहब ने आपको। हमने क्यों लिखी ये चिट्ठी जानते हैं आप? क्योंकि 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे ने सद्भावना के सिपाही महात्मा गांधी के सीने में गोलियाँ मार दी।
चलेगा। मिल गया उत्तर।
उस गोली मारने के तीन महीने पहले एक सार्वजनिक सभा में वो भाषण देता है और कहता है कि मैं बा, बापू कहते हैं 125 वर्ष ज़िंदा रहूँ रहेंगे।
अनुच्छेद तीन सौ सत्तर पे स्टैंड है।
मैंने कहा कि तुम्हें ज़िंदा रहने कौन देगा और गोलियाँ मार दी। 20 जनवरी 1948 को भी बापू पर हमला हुआ। श्यामा प्रसाद मुखर्जी को वल्लभ भाई पटेल 8 फरवरी 1948 को चिट्ठी लिखते हैं और कहते हैं कि तुम्हारे नेता देशपांडे को छोड़ने की बात करते हो, वो मुझे और पंडित नेहरू को हत्या की धमकी बिहार की सभा में देता है। तब हमको ये चिंता होती है क्योंकि राहुल गांधी पर जानलेवा हमला भारतीय जनता पार्टी के महामंत्री ने किया। कब किया? बनासकांठा में लोग डूब के मर रहे थे, भारतीय जनता पार्टी के लोग जाने को तैयार नहीं थे। बाढ़ पीड़ितों का जायजा लेने के लिए, उनकी संवेदनाओं के साथ खड़े होने के लिए राहुल गांधी गए। इतनी बड़ी शिला उठाकर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने मारी। वो तो सौभाग्य था कि दस क्षण पहले उन्होंने अपनी गाड़ी बदल ली थी, उनकी गाड़ी का शीशा फूटा, वो महामंत्री जयेश के नाम पर एफआईआर कांग्रेस पार्टी ने कराई। राहुल गांधी को वो न्याय नहीं मिला। अब हम चाहते हैं कि राहुल गांधी जी के खिलाफ ये जो वैमनस्य का वातावरण है प्रधानमंत्री जी, उस पर न्याय मिलना चाहिए। अगर आप हो मुंसिफ तो कब न्याय करोगे? अगर मैं गुनहगार हूँ तो सजा क्यों नहीं देते?
जी।
चलिए मैं उत्तर दे दूँ।
दीजिए ना सजा। अगर आप मुझे आतंकवादी कहते हैं, मेरे खिलाफ ये अनर्गल आरोप लगाते हैं।
नहीं, रुकिए।
इस हिंदुस्तान में जिसने आवाज़ आपके खिलाफ उठाई, इतिहासकार, कलमकार, कलाकारों ने कहा कि प्रधानमंत्री जी देश में असहिष्णुता बढ़ रही है, भीड़ की हिंसा में हत्यारों को माला पहनाई जा रही है। भारतीय जनता पार्टी ने कहा यह अवार्ड वापसी गैंग के लोग हैं।
मैं उत्तर देना चाहता
अगर हिंदुस्तान के अग्निवीर आंदोलन करने वाले लोग सड़कों पर आए,
मैं वापस एक सेकंड, दुबे जी दुबे जी इधर देखिए ना, ए, एक बार इधर देखिए, आपने बोल लिया वो सब। अनुच्छेद 370 35 ए पर कांग्रेस पार्टी का क्या स्टैंड है?
कांग्रेस पार्टी ने रेजोल्यूशन पास करके ये बात कही है कि हम जम्मू कश्मीर को उसके राज्य का दर्जा दिलाना चाहते हैं। एक बात, आरोप क्या था कांग्रेस पार्टी पर जानती है?
मैं तीन सौ सत्तर और पैंतीस से पूछ क्योंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने अपने मैनिफेस्टो में डाला है।
हाँ 370 बोलने तो दीजिए। मेरा जवाब से संतुष्ट नहीं हो तब आप प्रश्न कीजिएगा।
ठीक ठीक।
आर्टिकल 370 पर कश्मीर के लोगों की शिकायत क्या थी? आर्टिकल 370 पर शिकायत ये थी कि कांग्रेस पार्टी ने उसको खत्म कर दिया है, स्केलेटन रहने दिया है। इसलिए वो कह रहे थे कि 1953 के पहले का कश्मीर हमको लौटा दीजिए। क्या स्केलेटन रहने दिया? वहां सदर रियासत हुआ करता था, हमने बदलकर उसको गवर्नर कर दिया।
चलिए अंजना जी, मुझे आने दीजिए, समय मिल गया उन्हें, नहीं दे पाए उत्तर।
वहां प्रधानमंत्री हुआ करता था, हमने उसको बदलकर चीफ मिनिस्टर कर दिया।
वो खुद ही कंफ्यूज है राहुल गांधी की तरह, नहीं बता पाएंगे आपको, मैं बता रहा हूं।
आर्टिकल 356 एक्सटेंड कर दिया। सेंट्रल लिस्ट की 97 में से 94 एंट्री हमने वहां ट्रांसफर कर दी,
चलिए, हाँ हो गया, हो गया,
क्यों नहीं बोलते हैं सर?
लेकिन स्टेटहुड
क्यों बच रहे हैं, क्यों बच रहे हैं? मैं आपको फिर से पूछ रही हूं।
हिम्मत नहीं है ना।
अरे सुनिए तो एक बात, सीधा देखिए ना इधर, क्यों इतना कंफ्यूजन है?
हाँ,
सिंपल है, नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ आपका कश्मीर में अलायंस है,
हवा निकल गई।
जी।
उनके मैनिफेस्टो में लिखा है कि 370 और 35 से वापस बहाल करेंगे। स्टेटहुड पर आप दोनों की राय मिलती है, वो हम सबको समझ में आ गया। 370 और 35 ए पर कांग्रेस पार्टी का क्या स्टैंड है ये पता नहीं चल पा रहा है। अगर आपकी सरकार वहां बन जाती है और नेशनल कॉन्फ्रेंस के ही सीएम होंगे, अगर वो 370 35 से वापस बहाल करते हैं तो आप लोग उनके साथ रहेंगे?
अंजना जी, आ, आपके प्रश्न का उत्तर ही आपने दे दिया, नहीं समझ पाए तो अमित शाह साहब, अमित शाह साहब, अमित शाह साहब ने भी ये भ्रम फैलाया जान करके।
सिंपल सा क्वेश्चन है सर। नहीं, मैं, मैं नहीं समझ पाई हूं। आप लोग समझे क्या? कोई नहीं समझ पाया। आप बता दीजिए ना सच।
मैं बता रहा हूं ना, अमित शाह साहब, क्या किसी राज्य की सरकार को अधिकार है कि वो आर्टिकल 370 को बहाल कर दे?
हाँ, तो तो फारूक अब्दुल्ला आंखों में धूल झोंक रहे हैं,
आर्टिकल 30, एक मिनट सुनिए, ये कि इसका अर्थ है कि अमित शाह साहब ये मान रहे हैं कि केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार जा रही है, बैसाखियों की सरकार गिर जाएगी।
चलिए मैं उत्तर देना चाहता हूं अंजना जी।
तो फारूक अब्दुल्ला आंखों में धूल झोंक रहे हैं सबके,
भाई बे तो मैंने, हमने तो नहीं कहा, हमने साझा कार्यक्रम नहीं बनाया।
क्योंकि वो कह रहे हैं कि हम हटाएंगे।
बीजेपी, एक मिनट, बीजेपी, एक सेकंड अंजना जी,
ठीक है, साझा कार्यक्रम नहीं है उनका,
हाँ
बीजेपी ने हस्ताक्षर किया था कि आर्टिकल 370
साझा
अब सुनिए, हाँ
बरकरार रखेंगे पीडीपी के साथ, हमने हस्ताक्षर नहीं किया।
साझा कार्यक्रम है उन।
इन्होंने कहा आर्टिकल
मैं मैं बता,
ठीक
35 ए बरकरार रखेंगे, इफ्सपा को बरकरार
आप चलिए
ठीक है, वो एनसी का मैनिफेस्टो है, कांग्रेस का नहीं है, जिस पर आप लोग पूरी बुनियाद इनको पाकिस्तान से जोड़ रहे हैं।
रखेंगे, जो अलगाववादी है उनको स्टेक होल्डर बताया था।
देखिए, ये जो है ये कांग्रेस की वर्किंग कमेटी का रेजोल्यूशन है। आर्टिकल 370 संविधान के सब ज्ञाता है, पहला शब्द था टेम्पररी। 55 साल तक छू नहीं पाए कि मुसलमानों का वोट बैंक ना खिसक जाए। नरेंद्र मोदी जी आए, उठा के फेंक दिया अनुच्छेद 370 को, क्योंकि ये जरूरी था हमारी भारत की अखंडता के लिए। और इन्होंने यहां कहा है कि ये विरोध करते हैं। अंजना जी, स्वाभाविक प्रश्न है, अगर आर्टिकल 370 के एब्रोगेशन का ये विरोध करते हैं तो आज ये स्टैंड स्पष्ट क्यों नहीं लेते कि हम वापस लाएंगे? कम से कम नीतिगत तरीके से पता तो होना चाहिए जनता को, लेकिन इतनी हिम्मत नहीं है। पहला प्रश्न। दूसरा, मैंने इनसे पूछा था कि आप बताइए माफी क्यों नहीं मांगी सिख दंगों के लिए सोनिया गांधी, राहुल गांधी ने? कोई उत्तर मिला? नहीं मिला। और मैं आज आपको बताता हूं कांग्रेस पार्टी के समर्थक कौन है। गुरपतवंत सिंह पन्नू, जो कि कहता है खालिस्तान बनाएँगे, वो Rahul gandhi का समर्थन करता है। इल्हान उमर जो कहती है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर भारत का नहीं है, वो इनका समर्थन करता है। हफीज सईद, हम लोग चाहते हैं भारत को ला के दे और जेल की सलाखों के पीछे सड़े, वो कहता है राहुल जी बहुत अच्छे हैं, वो नेता बहुत बढ़िया है, ये इनके समर्थक हैं। और सबसे बड़ी बात है, कश्मीर में आतंकवादी यासीन मलिक, आपको याद है यासीन मलिक मनमोहन सिंह जी के साथ चाय पीता था, उससे पूछा जाता था कश्मीर की नीति क्या है, गिरेबान से पकड़ के हमारी पुलिस और सेना ने का उसके कान पकड़ के जेल में डाला है क्योंकि हमारे एयरफोर्स ऑफिसर्स को मारा था।
अंजना जी,
और अंत करूँगा एक बात कह के, अनुच्छेद 370 से पहले जिनके साथ ये खड़े हैं वो कहते थे तिरंगे को कांधा देने वाला कोई नहीं होगा, हटा के दिखाओ। आज मोदी जी ने हटा दिया तो छाती पीट के कह रहे
अंजना जी, अंजना जी एक
ठीक है,
कैसे हटा दिया,
दस, हाँ
छोटा सा जवाब, फिर इन दोनों की बारी
मुझे बहुत दर्द हो
हाँ बिल्कुल बिल्कुल
होगी,
रहा है।
बिल्कुल
ये फर्क
एकदम छोटा सा,
बिल्कुल बिल्कुल।
है। और आप कहां खड़े हैं ये तय करिए, यही भारत का भविष्य तय करेगा, यही भारत का भविष्य तय करेगा।
एकदम
अगर एक सवाल का उत्तर दे दे तो जो कहे
अभय जी छोटा सा
अंजना जी, अंजना जी, मैं सारे जवाब हाँ।
हार जाऊँ।
सवालों के बेबाकी से जवाब दूँगा। मनमोहन सिंह जी ने, सोनिया गांधी जी ने अधिकृत रूप से 1984 के लिए क्षमा मांगी है।
खेद व्यक्त किया, वो भी खेद व्यक्त किया, गलत।
सुन लीजिए अब मेरी बात, बीच मत बोलिए, अब आप आ गए।
आप दिखा दीजिए प्रमाण, दिखा के जाइएगा इसी शो में।
अंजना जी देखिए प्लीज, मैं बीच में नहीं बोला इनके।
हाँ, तो आप मांग लीजिएगा प्रमाण।
आप लोगों को यह सच जानना चाहिए, भारतीय जनता पार्टी इस देश के साथ क्या खेल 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 रही है।
झूठ। जगदीश टाइटलर कौन है बताइए?
जो प्रधानमंत्री जी आपको भाषण देते सुनाई देते हैं, कश्मीर में क्या खेल खेल रहे हैं जानती हैं आप?
आज भी Congress पार्टी में है जगदीश टाइटलर। जगदीश टाइटलर कौन है आप बताएँगे नहीं अब।
जमात इस्लामी एक आतंकवादी संगठन है जिसको प्रतिबंधित कर दिया।
हाँ। बैन कर दिया, बैन। आपकी हिम्मत नहीं है।
फरवरी 2024 को इन्होंने प्रतिबंध पांच साल के लिए बढ़ाया।
हाँ हाँ,
आज जमात इस्लामी नाम का आतंकी संगठन अपने साथ उम्मीदवार कश्मीर में लड़ा रहा है।
ले लीजिए।
किसके साथ? इंजीनियर राशिद, जिसको 2019 में प्रिवेंशन ऑफ अनलॉफुल एक्टिविटी एक्ट के तहत अंदर कर दिया।
अपनी बात क्यों नहीं करते हो? शर्म आती है, अपनी बात करने में शर्म आती है।
अभी 11 सितंबर को छोड़ा इन लोगों ने उसको। क्यों? क्योंकि उसके साथ साझा चुनाव लड़ रहे हैं कश्मीर में। इनके पास तो साहस नहीं है आर्टिकल 370 के बावजूद।
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड अभय दुबे जी, ये देखिए आप, चूँकि मुझे नहीं पता आप कितनी बार कश्मीर गए हैं, लेकिन जम्मू कश्मीर की सियासत को समझिए। इंजीनियर रशीद ने बारामूला की सीट से उमर अब्दुल्ला को दो लाख वोट से हराया है।
ये
एक सेकेंड, दो लाख वोट का मार्जिन, यानी जम्मू कश्मीर के लोगों ने, और ये कश्मीर का हिस्सा है साहब, इसकी गंभीरता को समझिए, कश्मीर के लोग अगर उसको वोट दे रहे हैं तो कोई तो वजह होगी ना कि वहाँ पर उसको लोग मान रहे हैं नेता। अब ऐसे में आप कह रहे हैं कि वो बीजेपी का प्रॉक्सी है क्योंकि उमर अब्दुल्ला को हरा दिया, लेकिन वहाँ लोग उसको वोट दे रहे हैं।
अंजना जी, अंजना जी, मुकदमा में हमारी सरकार ने तो नहीं लगाया इंजीनियर राशिद पर। क्या मुकदमा है जानती हैं आप? आतंकवादी निरोधी, सुनिए, आतंकवादी निरोधी कानून के तहत उसको अंदर किया गया।
अरे तो बेल कोर्ट ने दी है या भाजपा ने दी है? इनको पता ही नहीं है कुछ।
वो एक और मुखौटा, आप बच्चों गूगल कीजिएगा, सैफुल्ला फारूक दुर्दांत आतंकवादी, उस आतंकवादी पर आरोप था कि उसने कश्मीरी पंडितों की हत्या की।
भैया पढ़ लिख के आया हो, दूसरे Rahul gandhi बन गए हो तुम, है? बेल किसने दी है बताओ? न्यायालय बेल देता है, इनको पता ही नहीं होता है।
वो अजहर मसूद का शिष्य रहा, पाकिस्तान से ट्रेनिंग लेकर आया।
अच्छा इसके बारे में पूछ लीजिए, इसके बारे में एक बार पूछ लीजिए अंजना जी, ये किसने साइन किया चाइना के साथ बताओ?
अमित शाह साहब ने टिकट दिया उसको। तारिक अहमद मीर, उसको विधानसभा का टिकट दिया, पाकिस्तान से हथियार सप्लाई करता था।
नहीं बताएँगे।
तालिब हुसैन नाम का आतंकवादी अमित शाह साहब का मंच साझा करता है।
हाँ चलिए,
ठीक है।
अरे इनके दामन पर इतने दाग है कि धुलेंगे नहीं
अरे इसमें क्या लिखा है
इस
और हमको नसीहत
बताओ,
देश इस देश में कांग्रेस नंबर टू पार्टी है, Rahul gandhi नेता विपक्ष है, क्या देशभक्त नहीं है, टुकड़े टुकड़े गैंग है, अर्बन नक्सल है, ये कहना सही है राजीव रंजन जी?
देते हैं।
देखिए, मुझे ऐसा लगता है इसको समग्रता में देखा जाना चाहिए। और आपने अभी उनके अमेरिकी प्रवास के दौरान जिन लोगों से उनकी बातचीत है और जो उनके बयान है उनको आपने दिखाया।
हाँ हाँ।
मैं इतना जरूर कहना चाहूँगा कि एलन उमर जैसे लोगों का नाम अगर उनसे मुलाकात करने वाले सांसदों की सूची में था तो उन्हें एतराज़ करना चाहिए था और नहीं मिलना चाहिए था। भारत विरोधी जो अमेरिकी सांसदों का कॉकस है उसकी एक बड़े चेहरे के तौर पर उनकी पहचान है और कश्मीर को लेकर के भारत की भूमिका के खिलाफ वो लगातार बोलती रही है।
बिल्कुल।
मानवाधिकारों के सवाल पर भी उन्होंने भारत सरकार की बार-बार आलोचना की है। आरक्षण को लेकर के बहुत सारी बातें कही।
नवाज शरीफ ने नहीं की? नवाज शरीफ से मिले कि नहीं प्रधानमंत्री जी?
आपको मैंने नहीं रोका अभय दुबे जी, मैं उस तरह से
बगैर बुलाए, बगैर निमंत्रण के उनकी माताजी के पैर छुए कि नहीं छुए?
ये लीजिए।
नवाज शरीफ क्या कश्मीर के, के लिए आरती उतारता?
ऐसी बहस नहीं हो सकती है। अब, अब आप चुप रहिए,
नहीं, ऐसी ही बात होगी
हाँ,
शालीनता के साथ बात कीजिए।
भाई, शालीनता से ही मैं बोल रहा हूं, ये दोहरे मापदंड नहीं हो सकते।
उनकी आदत ही यही है। हाँ, वो राहुल चालीसा पढ़ते हैं, फिर दूसरा बोलता है तो बीच में टोकने लगते हैं, उनको खुद नहीं पता कि वो क्या बोल रहे हैं।
आप गए थे मलेशिया प्रधानमंत्री जी, जाकिर नाइक का मुद्दा तक नहीं उठाया, जाकिर नाइक के बारे में एक शब्द नहीं बोला मोदी जी
वो रट के आए हैं, रट के,
अरे इल्हान
आपने।
रट्टू तोता है,
उमर के नाम पर क्यों डिफेंड कर रहे हैं? आपको नहीं लगता है खुद एक
मैंने कहा डिफेंड,
करेंगे डिफेंड,
ऐसी महिला जो जहर उगल,
हमने को मुझे ब, मुझे
बोल
उगलती है भारत के खिलाफ,
बताइए अंजना जी,
नहीं सकते कि गलत है Rahul gandhi,
जहर उगलती है
अंजना जी,
हिम्मत हो तो बोलिए।
वो।
अंजना जी, जहर क्या नवाज शरीफ नहीं
अरे आप
ये लीजिए,
उगलते थे?
इस तरह से अगर बहस,
सही है, मतलब
मोदी जी गए, किसी ने सवाल किया, मोदी नवाज शरीफ जहर नहीं उगलते थे?
आपने अपनी बात कही ना अभय दुबे जी, तो फिर बहस में परेशानी होगी आपको।
मोदी जी नवाज शरीफ की मिठाई खाकर आए, यहाँ पठानकोट का हमला हुआ और किसको बुलाया? उसी आईएसआई को अमित शाह
हम लोग बोले
अब जवाब सुनिएगा
साहब ने बुलाया कि आप
नहीं
राजीव जी, जवाब दीजिए।
जांच करिए।
नहीं, ये अच्छी बात नहीं।
मतलब जो
राजीव जी आप बोलिए,
अभय
आतंकवादी घटनाओं को
आपकी
दुबे जी, ये अच्छी बात
आकार दे
आवाज जा रही है,
पूछ
नहीं है।
रहा है उसको आप
रहे हैं, इनके बस
आवाज जा रही है, बोलिए।
भारत की भूमि
का नहीं है भाई, बोल नहीं
फिर इन बच्चों को भी सवाल
पर बुला रहे हैं।
पाएगा।
पूछना है सर, बीच में नहीं।
देखिए, तो जो उनके बयान है वो अपरिपक्व हो सकते हैं, बचकाने बयान हो सकते हैं।
हाँ। अनुराग जी भी वेट कर।
देश की संप्रभुता, एकता, सिखों के सवाल पर जो आपत्तिजनक जो उनकी टिप्पणी है, पूरी दुनिया में भारत की जो एक धर्मनिरपेक्ष छवि है उससे आहत हुई है।
अच्छा, शमशान कब्रिस्तान की धर्मनिरपेक्ष छवि
और निसंदेह ये सच है, आप लगातार नहीं बोलिए, ये मर्यादा के विपरीत है।
नहीं नहीं, मर्यादा तो लांग दी भारतीय जनता पार्टी ने, सारी मर्यादा उन्होंने लांगी है, शब्द की मर्यादा उन्होंने लांगी है सारी।
नहीं नहीं, आप चुप रहिए। अब ये अच्छी बात नहीं है, मैंने आपको सुना ना।
अभय जी,
सबसे पहली बात यह है कि राहुल जी कांग्रेस का जो एक समृद्ध नेतृत्व रहा है उसके मुकाबले आज भी इस बड़ी ज़िम्मेदारी के लायक खुद को साबित नहीं कर पाए हैं।
हाँ।
और सबसे कमज़ोर प्रदर्शन लगातार तीन बार, तीसरी बार में भी जनता ने अगर उनको नहीं स्वीकारा है तो ग्रैंड ओल्ड पार्टी जिसने हिंदुस्तान को आज़ादी दिलाई 50 वर्षों से ज़्यादा जिसने देश पर हुकूमत किया अगर उस पार्टी के चेहरे हैं Rahul gandhi उनकी स्वीकार्यता क्यों नहीं है?
अंजना जी
इसलिए कि उनकी समझ स्पष्ट नहीं है। जो बहुरंगी संस्कृति है भारत की जो भारत की का जो आध्यात्मिक सांस्कृतिक जो ऐतिहासिक हमारी विरासत है उसको लेकर वो गंभीर नहीं है। लगातार वो ऐसी टिप्पणियाँ करते हैं जिससे कहीं ना कहीं भारत के लोग अपमानित महसूस करते हैं। अब इनको जो भी शब्द इसके लिए दिए जाए वो विशेषाधिकार है बोलने वाले के लिए लेकिन मैं समझता हूँ ये व्याख्या काफ़ी है।
अंजना जी।